Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। गाइज, आज की हमारी जो वीडियो है वो लिपोसोल्यूबल wax के ऊपर होने वाली है। अगर आपको लिपोसोल्यूबल wax करने में प्रॉब्लम होती है, आपके क्लाइंट की स्किन पील हो जाती है, वैक्सिंग स्ट्रिप के निशान पड़ जाते हैं क्लाइंट की स्किन पर, तो ऐसे में आप किन किन बातों का ध्यान रखते हुए wax करें कि ईजिली क्लाइंट की स्किन पर wax भी हो जाए और आपको कोई प्रॉब्लम भी ना हो। सबसे पहले आपने क्लाइंट की स्किन को क्लीन ज़रूर करना है, चाहे कोई भी मौसम हो, गर्मी का हो, सर्दी का हो। अगर आप Rica wax यूज़ कर रहे हैं, चाहे किसी भी ब्रांड की लिपोसोल्यूबल wax यूज़ कर रहे हैं, पहले आपने स्किन को क्लीन करना है। क्लीन करने के लिए आपने यूज़ करना है रिका का प्री वैक्सिंग जेल। अगर आप प्रोफेशनली वर्क कर रहे हैं, आपको पता है कि आपने Rica wax यूज़ करनी है, तो आपने Rica wax के साथ साथ दो प्रोडक्ट और ज़रूर परचेज़ करने हैं। नंबर एक है प्री वैक्सिंग जेल, दूसरा है after waxing lotion. Pre waxing gel के बिना काम नहीं चलेगा, आफ्टर वैक्सिंग लोशन के बिना काम चल जाएगा। उसकी जगह आप कोकोनट ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। पर अगर आप सोच रहे हैं कि प्री वैक्सिंग जेल का यूज़ ना करें और ईजिली wax हो जाएगी, नहीं, क्लाइंट की स्किन पील होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं अगर आप प्री वैक्सिंग जेल का यूज़ नहीं करते।
मैं ऐसे डाल तो ऐसे ले, ऐसे खड़ी डालूंगी नहीं, मैं डालूंगी ऐसे, साइड रोशनी दूंगी,
क्योंकि इससे पहले मैं प्री वैक्सिंग जेल का यूज़ नहीं करती थी, तो कई बार मुझे भी इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता था।
ऐसे
तो आपने इस बात का ध्यान देना है कि आपने अच्छे से क्लाइंट की स्किन को प्री वैक्सिंग जेल का यूज़ करके क्लीन करना है। इससे क्लाइंट की स्किन में जितनी भी गंदगी, धूल, मिट्टी होगी वह भी क्लीन हो जाएगी, स्किन मॉइस्चर फ्री हो जाएगी और वह प्लेस ड्राई हो जाएगा जहां आपने wax करनी है। अगर कंपनी ने एक अच्छी wax बनाई है और उसको यूज़ करने से पहले इस प्रोडक्ट का यूज़ करना बनता है, तो कुछ सोच कर ही यह प्रोडक्ट बनाया गया है। तो ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि आपके क्लाइंट की स्किन पील ना हो, तो आपने पहले क्लाइंट की स्किन को प्री वैक्सिंग जेल लगाकर क्लीन करना है। उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि क्लाइंट की स्किन पर मॉइस्चर है तो टेलकम पाउडर लगाएं, अदरवाइज आपने wax की एप्लीकेशन करनी है हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से।
स्ट्रिप लगाएंगे, ऐसे ही अगर आपको स्किन को ब्लॉक करेंगे
वैक्सिंग स्ट्रिप लगाई है मैंने रिका ब्रांड की, जो कि पेपर बेस्ड वैक्सिंग स्ट्रिप होती है, काफ़ी अच्छी वैक्सिंग स्ट्रिप होती है। इससे ईजिली छोटे से छोटा हेयर रिमूव हो जाता है।
में ही सारा हेयर बाल जो है
उसके बाद आपने स्किन को होल्ड करते हुए अपोजिट डायरेक्शन में वैक्सिंग स्ट्रिप को पुल कर देना है।
जो हेयर रह जाते हैं वहाँ पर
गाइज, अगर आप लिपोसोल्यूबल wax को यूज़ करने का सही तरीका जान जाते हो, अगर आपको wax करनी आ जाती है, तो आपको इस wax के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं।
नॉर्मल
वन टाइम में ही ये सारे के सारे हेयर ईजिली रिमूव कर देती है। क्लाइंट की स्किन की टैनिंग बहुत अच्छे तरीके से रिमूव होती है, हेयर अंडर रूट तक रिमूव हो जाता है और क्लाइंट आपको इस wax का पेमेंट भी ज़्यादा करता है। अगर आप नॉर्मल wax से हैंड वैक्सिंग करते हैं तो आप लेते हैं 100, 150 रुपीज़, 200 रुपीज़।
रिका का
अगर मैं Rica wax का use करती हूँ full hand with armpit waxing, तो मैं लेती हूँ 500 रुपीज़ चार्ज।
aloe vera after wax lotion, और उससे क्लाइंट की स्किन पर आपने दे देनी है मसाज हैं।
अगर आपको इस wax को यूज़ करने का सही तरीका आ जाए तो आप ज़्यादा अर्न भी कर सकते हैं, पर आपने ध्यान देना है कि आप wax हमेशा अच्छे ब्रांड की ही परचेज़ करें।
यस और नो हुआ है, पर कुछ नहीं कर सकते।
कभी भी यह ना सोचें कि लिपोसोल्यूबल wax हम किसी अदर ब्रांड में परचेज़ कर लें जो कि काफ़ी सस्ता हो।
दूसरी साइड का बात इतना बाहर की साइड है ना, ये थोड़े से बाहर की साइड है, ये सारे ऐसे हैं, ये
सस्ते के चक्कर में आपने क्लाइंट की स्किन ख़राब नहीं करनी, इसलिए कोशिश करें कि आप हमेशा अच्छे ब्रांड में ही इन्वेस्ट करें। लिपोसोल्यूबल wax भी बहुत सारे ब्रांड्स में आती है, जैसे Biosoft brand, Belle Silk, Neuron, Ital wax.
इन्हें भी नहीं करना, ये सारी की सारी हेयर direction बाहर की साइड है।
जैसे कि मैं आप इनकी ARMPIT WAXING के लिए इटाल wax यूज़ कर रही हूँ और दूसरी साइड जब मैंने इनकी हैंड वैक्सिंग की है तो मैंने यूज़ की है Rica की ग्रीन एप्पल wax.
तो wax की एप्लीकेशन हम बाहर की साइड करेंगे, पर इतना लंबा जो बाल है हम उसे थोड़ा सा कट कर लेंगे ताकि ब्लड वगैरह ना आए ज़्यादा।
आप Rica की एलोवेरा wax भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट है।
तो देखिए कितने लंबे लंबे हेयर हैं इनके, तो हम ये कट करेंगे थोड़ा थोड़ा ऐसे, ज़्यादा कट नहीं करना, अदरवाइज wax सही से होंगे नहीं।
और देखिए कितनी हैवी ग्रोथ है मेरी क्लाइंट की और ईज़िली इनकी wax हो गई थी, बिल्कुल भी इनकी स्किन में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी। अगर आपके पास कोई इतनी हैवी ग्रोथ वाला क्लाइंट आ रहा है तो आपने पहले स्किन के हेयर्स कट कर लेने हैं, क्योंकि जब इतना लंबा बाल कट करके निकालें तो ईज़िली निकल जाता है, पर अगर हम सिंपल wax यूज़ कर रहे हैं तो एक तो ये निकालना ही मुश्किल हो जाएगा।
हेयर कट कर लिए हमने बराबर नहीं कट कर लेते बराबर। हम लगाएंगे wax.
Rica wax से यह हेयर निकल तो जाता है, क्लाइंट की स्किन पर काफ़ी तन के हेयर निकलता है, जिससे क्लाइंट को काफ़ी पेन होता है, ब्लड आने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं।
wax हम टू पार्ट में लगाएंगे क्योंकि तो एक पर पेन ज़्यादा होगा, थोड़ा सा ऐसे लगाएंगे इस साइड भी ऐसे
तो इसलिए आपने ध्यान देना है, अगर आपके क्लाइंट के हेयर काफ़ी लॉन्ग हैं तो आपने पहले हेयर्स को कट कर लेना है, then wax की एप्लीकेशन करनी है।
लगा दी। वैक्सिंग स्ट्रिप लगाएंगे, रब करेंगे,
हल्का सा आपने प्रेस करना है एंड अपोजिट डायरेक्शन में वैक्सिंग स्ट्रिप को पुल कर देना है।
जो हेयर रह गए हैं वहाँ पर यहाँ पर wax लगाएंगे पट्टी और पुल।
ईजिली आपके क्लाइंट के सारे के सारे हेयर रिमूव हो जाएंगे।
ये भी हेयर हमारे निकल गए। वो ना कई बार wax ड्राई हो जाती है, देखा नहीं मचल रहा है, इसलिए ज़्यादा ठंडी wax होगी।
गाइज, Rica wax को यूज़ करते समय आपने कुछ बातों का ध्यान रखना है। अगर आप Rica wax यूज़ कर रहे हैं, चाहे किसी भी ब्रांड में लिपोसोल्यूबल wax यूज़ कर रहे हैं, आपने wax की एप्लीकेशन करने के बाद जब हेयर रिमूव हो जाते हैं तो हेयर कई बार छूट जाते हैं, तो आप ध्यान दें कि सारे में wax की रीएप्लीकेशन नहीं करेंगे, केवल वहीं पर wax की रीएप्लीकेशन करनी है जहां हेयर रह गए हैं, अगर क्लाइंट की स्किन ज़्यादा रेड नहीं हो रखी।
अब जो हेयर रह गए हैं वहाँ पर भी हम wax लगाएंगे, वैक्सिंग स्ट्रिप लगाएंगे, स्किन को होल्ड कर लेंगे अच्छे से टाइटली, रब करेंगे एंड पुल कर देंगे एंड
अगर आप सारे में wax की रीएप्लीकेशन कर देंगे तो ऐसे में क्लाइंट की स्किन पील हो सकती है, तो आपने ध्यान देना है कि आप सारे में रीएप्लीकेशन ना करें।
पुल। पुल कर स्किन ना निकली हुई दिखे, बस स्किन गई नहीं है, बस टैनिंग रिमूव हुई है।
Rica wax को यूज़ करने के बाद क्लाइंट की स्किन में जो चिपचिपाहट होती है उसे रिमूव करने के लिए कभी भी आप पानी का यूज़ नहीं करेंगे।
देखिए स्किन की टैनिंग बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो गई है। अब हम लगा रहे हैं रिका का आफ्टर वैक्सिंग लोशन।
कई बार मेरे चैनल पर कमेंट आता है, मैम मैंने Rica wax को रिमूव किया था, wax और चिपक गई, तो उसका कारण यह है कि वह Rica wax को यूज़ करने के बाद पानी का यूज़ कर बैठते हैं।
यहाँ से इसकी स्किन में ब्लैक पतली है ना,
आपने यह गलती बिल्कुल भी नहीं करनी।
तो देखिए प्रॉपर तरीके से सारे के सारे हेयर रिमूव हो गए हैं।
Rica wax को यूज़ करने के बाद आप यूज़ करेंगे Rica का After waxing Lotion.
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care.
अगर आपके पास आफ्टर वैक्सिंग लोशन नहीं है तो आप यूज़ कर सकते हैं कोकोनट ऑयल। इसका यूज़ करने के बाद स्किन में जितनी भी एक्स्ट्रा wax है वह रिमूव हो जाएगी और क्लाइंट की स्किन में आपने उसी कोकोनट ऑयल या फिर आफ्टर वैक्सिंग लोशन से बहुत अच्छे तरीके से मसाज दे देनी है। और गाइज़, ये था Rica wax को यूज़ करने का सही तरीका। अब मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि लिपोसोल्यूबल wax नॉर्मल wax से कैसे अलग है, क्या बेनिफिट्स हैं इस wax के। गाइस, सबसे बड़ा डिफरेंस इसमें है प्राइस का। अगर हम सिंपल wax का डिब्बा परचेज़ करते हैं तो उसकी हमारी जो MRP होती है होती है 200 रुपीज़, 250 रुपीज़, 150 रुपीज़। पर जब हम Rica wax परचेज़ करने जाते हैं तो उसका मार्केट प्राइस होता है 1200 रुपीज़। कई बार हमें वह लेस होकर 1100 या 1000 रुपीज़ तक मिल जाती है। तो ऐसे में Rica wax price wise normal wax से 3-4 गुना महंगी होती है।
तेज रोशनी में भी ना कई बार नहीं दिखता।
और इस wax के महंगे होने के यही कारण है कि इस wax के रिज़ल्ट उस wax से काफ़ी ज़्यादा बेटर हैं। जब हम सिंपल wax का यूज़ करते हैं तो हेयर जो ग्रोथ होती है नॉर्मल ऊपर से ही रिमूव हो जाती है, पर जब हम Rica wax का यूज़ करते हैं तो हेयर ग्रोथ अंडर रूट तक रिमूव हो जाती है।
होगा नीचे नॉर्मल धीरे धीरे भी दर्द होने लगता है ना।
हेयर गेन काफ़ी लेट आता है और जो हेयर आता है काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ आता है। तो ऐसे में अगर किसी wax के इतने सारे बेनिफिट हैं तो वह कॉस्टली तो होगी ही। इस wax को यूज़ करते समय आपने किन किन बातों का ध्यान रखना है वह मैंने आपको बता दिया है, इस wax के बेनिफिट बता दिए हैं। और गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आपको मेरे चैनल पर पार्लर में जो भी काम होता है उन सब टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगी, जैसे bleach, facial, waxing, de-tan, every topic से रिलेटेड मैंने अपने चैनल पर वीडियोस अपलोड कर रखी हैं। और गाइज़ अगर आपको मेरे चैनल की वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और गाइज़ अब मैं यूज़ कर रही हूँ हैंड वैक्सिंग करने के लिए green apple wax. Green apple wax काफ़ी अच्छी wax है। यह wax स्पेशली सेंसिटिव स्किन के लिए बहुत अच्छी है, पर आप इस wax को हर टाइप की स्किन पर यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसका यूज़ ज़्यादातर सेंसिटिव स्किन पर करती हूँ, पर इस पर ऐसा कुछ मेंशन नहीं कि नॉर्मल स्किन पर आप इस wax का यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये wax मैंने काफ़ी टाइम पहले मंगाई थी। तो ऐसे में अगर आपके पास wax काफ़ी टाइम पहले की आई हुई है, अगर आपको लग रहा है कि वह कहीं एक्सपायरी ना हो तो हो जाए, तो ऐसे में आप नॉर्मल स्किन पर भी उस wax को यूज़ करके ख़त्म कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि जो wax सेंसिटिव स्किन के लिए बनी है वह नॉर्मल स्किन को सूट नहीं करेगी।
पर ऐसा तो हो सकता है कि जो चीज़
नॉर्मल स्किन को सूट करती है वह सेंसिटिव स्किन को सूट नहीं करेगी। तो आप यह गलती बिल्कुल ना करना कि नॉर्मल wax को आप सेंसिटिव स्किन पर यूज़ कर दें, तो ऐसे में क्लाइंट की स्किन पील हो सकती है। पर अगर आप ऐसी wax जो कि सेंसिटिव स्किन के लिए बनी है उसे नॉर्मल स्किन पर ईजिली यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ सेंसिटिव स्किन को सूट करती है वो नॉर्मल स्किन को तो सूट कर ही जाएगी, क्योंकि नॉर्मल स्किन में तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती। गाइस जब भी आप हैंड वैक्सिंग करते हैं तो हैंड्स को ज़रूर इंक्लूड करना है, चाहे आपके क्लाइंट के हैंड्स पर हेयर हो या ना हो, क्योंकि हैंड्स पर टैनिंग जो होती है बाजू से भी ज़्यादा होती है। तो ऐसे में जब आप wax कर रहे हैं तो आप हैंड्स की भी बहुत अच्छे तरीके से वैक्सिंग कर दें, क्योंकि यहाँ की जब टैनिंग रिमूव हो जाती है तो स्किन काफ़ी नीट एंड क्लीन हो जाती है और यहाँ की टैनिंग रिमूव होना बहुत ज़रूरी है।
गाइज़ मेरे चैनल पर आज 2 लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। आपने मेरे चैनल को इतना सहयोग किया, इतना सपोर्ट किया, उसके लिए thank you so much. आने वाले टाइम में इसी तरीके से मेरे चैनल पर अपना सहयोग सपोर्ट बनाए रखें। और आपने इतना अप्रिशिएट किया मेरी कई वीडियोस पर, तो काफ़ी अच्छे व्यू आए हैं इस साल। मैं चाहती हूँ आने वाले टाइम में जल्द से जल्द मेरे चैनल पर 10 लाख सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट हो जाएं, क्योंकि जब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो थोड़ा और आगे बढ़ने की भी चाह हो जाती है। तो इसी तरीके से आप मेरे चैनल पर अपना सहयोग एंड सपोर्ट हमेशा बनाए रखें और मुझे कमेंट करके यह भी बताएं कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक से रिलेटेड देखना चाहोगे। और मेरे चैनल पर हर टॉपिक से रिलेटेड आपको वीडियोज़ मिलेंगी। और गाइज़ अगर आपको मेकअप से रिलेटेड वीडियोस देखनी है तो आप मेरे दूसरे चैनल पम्मी ब्यूटी पार्लर को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसमें मैंने मोस्टली वीडियो मेकअप से रिलेटेड अपलोड कर रखी हैं, जैसे bridal makeup, soft makeup, smoky makeup, engagement makeup, हर टाइप का मेकअप मैंने उस चैनल पर शेयर किया है। तो गाइज़ बातें करते करते मेरे क्लाइंट की हैंड वैक्सिंग का ऑलमोस्ट प्रोसीजर कंप्लीट हो चुका है। वैक्सिंग हो जाने के बाद मैंने यूज़ किया था रिका का after waxing lotion. After waxing lotion का यूज़ करना ज़रूरी है अगर आप प्रोफेशनली वर्क कर रहे हैं। अगर आपके पास आफ्टर वैक्सिंग लोशन नहीं है तो मैंने आपको पहले भी बताया कि आप कोकोनट ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, ताकि क्लाइंट की स्किन में जितनी भी एक्स्ट्रा wax लगी हुई है वह ईजिली रिमूव हो जाए। भूल कर भी आप पानी का यूज़ ना करें। अगर आप पानी का यूज़ करेंगे तो क्लाइंट की स्किन पर यह wax उल्टा दोबारा से चिपक जाती है और उसे रिमूव करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है और उसके बाद स्किन भी ब्लैक हो जाती है। तो ऐसे में कभी भी आप पानी का यूज़ ना करें। अगर आपका क्लाइंट rica wax करवा रहा है तो आपने उनको बोल देना है कि एटलीस्ट 12 आवर्स तक उन्होंने पानी में हाथ नहीं डालना, यानी पानी का यूज़ नहीं करना, 1-2 घंटे तक तो करना ही नहीं। पर अगर आप चाहते हैं कि आपका rica wax का रिज़ल्ट बहुत अच्छा आए तो 12 घंटे तक आप पानी का यूज़ ना करें।
इसके ऊपर हैंड पॉलिशिंग नहीं करती, ये स्किन अपने आप में बहुत अच्छे से क्लीन कर देती है।
इससे आपकी स्किन में जो मॉइस्चर है बहुत अच्छे तरीके से लॉक हो जाएगा।
ठीक है, ये अपनी सिंपल चीज़ ना उस पर हो जाती है, इस पर करेंगे तो दिखाते कह देती ना मैं आपको दिखाती हूँ, दिखाते हैं
और गाइज़ ये जो rica wax होती है ना, इनको यूज़ करने के बाद क्लाइंट की स्किन में कभी भी ड्राइनेस नहीं आती, क्योंकि यह एक ऑयल बेस्ड wax है।
बस बंद कर दे, बाद में।
और जब हम ऑयल बेस्ड wax यूज़ करते हैं ना तो स्किन काफ़ी सॉफ्ट स्मूथ हो जाती है, शाइन करने लगती है। इसलिए भी लोग rica wax को करवाना पसंद करते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care.